अतिधिक दवा के सेवन से अमेरिका में कम हो रही है आयू प्रतियासा अमेरिका में साल 2017 में दवाओं के अतिधिक सेवन और आत्मत्य के मामले में इदाफा होने से आयू प्रतियासा में गिरावट दर्ज की गई अमेरिका के राष्टी स्वास सांकिकी केंदर की से दिन में कहा गया है कि अधिक दवा लेने से होने वाली मौतों में साल 2016 की तुलना में 9.6 प्रतिशध का इजाफा हुआ है इस वज़े से जीवन खुने वालोग सिंख्या बीते साल की तुलना में 70,000 हदिक हो गई है वहीं अमेरिका में आत्मत्य के मामले में 3.7 प्रतिशध का इजाफा हुआ है रिपोर्ट पे कहा गया है कि इससे अमेरिक्यों की ओसत आईउ में गिरावट आई है और ओसत आईउ साल 2016 से कम हो गई है याकणे ऐसे समय में सामने आए हैं जब देश में दर्द निवारक दवाओं अफीम अधारी दवाओं से बजार भरा हुआ है साथ ही कित्रिम अफीम अधारी दवाएं और नशले परदात हिरोनी की भी उपलबदता है आगणे दिखाते हैं कि बिछले कुछ साल में अमेरिका में आयू प्रतिशा में गिरावट आई है इस दशक में पहली बार साल 2015 में अधिक दोनए लेना कम होती आयू प्रतिशा की एक बड़ी वज़ा बना कुल मिलाकर आयू प्रत्यासर में 2014 से गिरावट देखने को मिल रहा है और अमेरिकी नागरिक जीवन में 0.3 साल हो चुके हैं गाउर तलब है कि पड़ोसी कनेडाई नागरिक अमेरिकीयों के तुलना में 3 साल अधिक जीते हैं जबके विश्मिच अपान के लोग औसत आयू सबसे अधिक करीब 84 साल है अगर आपको हमारा वीडियो चलागाओ तो फेस्बूप पेज़ पर लाइक करें और यूटूब पर सबस्क्राइब करें